आज के शो की शुरुगात आर्के ब्रो और अल्फा अकेडमी के बीच क्विज बॉल चैलेंज दिखा दौनों टीम रिंग में एक दूसरे के आमने सामने बैठी दी आर्के ब्रो रोंग और अंसर से बरावर पर आजाते हैं और आर्के ब्रो लास कुष्चन का अंसर देके इसको जीत लेते हैं और जीत के वो रिंग से निकल जाते हैं अलफा के अडमी दुख मना रही होती है इसके ठीक बाद हमें अलफा के अडमी वर्सिस स्ट्रीट प्रॉफिट्स के बीच एक मैस दिखा मैस से पहले ही टककर पहलवान ओटिस ने स्ट्रीट प्रॉफिट्स को डेर करा मैस शुरू गुआ तो स्ट्रीट प्रॉफिट्स ने अलफा में मार देना शुरू करा ओटिस ने आके कुछ कब तक काफी कंट्रॉल करने ही कोईश करी उसके बाद Chet Gavel ने Dawkins को रोल करके या मैच जीत लिया अब MVP WWE Champion Bobby Lashley को रिंग में इंट्रोड्यूस करते हैं Bobby Lashley आज अपने होम टाउन Denver में होते हैं MVP कहते हैं All Mighty ने जब WWE Championship के लिए Brock Lesnar को हराया तो last week Bobby Lashley के लिए celebration दे था फिर वो कहते हैं Bobby Lashley को नहीं पता था कि Roman Reigns उस मैच में दखल देंगे MVP कहते हैं last week parade और celebration होना चाहिए था लेकिन इसके बजाए Bobby Lashley को उनके title के लिए elimination chamber मैच मिला फिर वो Brock Lesnar के elimination chamber मैच में एंटर होने की बात करते हैं और कहते हैं कि Wrestlemania में title versus title मैच के वाल एक fantasy है MVP कहते हैं Bobby Lashley सबसे बड़ा और badass superstar है और वो WWE title return कर लेंगे Bobby Lashley कहते हैं ये आकरी बार है जब Brock Lesnar में मेरी disrespect करी है वो पूसते हैं आकरी बार कब Brock Lesnar ने अपना title को successfully defend करा और Raw पर कब compete करा Lashley कहते हैं मैं Brock Lesnar के साथ chamber में lock नहीं होगा बलकि वो मेरे साथ chamber में lock होगा Bobby Lashley इसके बाद claim करते हैं कि chamber के बाद Brock Lesnar hospital में होंगे और फिर मैं Wrestlemania के main event में अपना title defend करूँगा अब Alexa Bliss फिर से वही therapy session में डॉक्टर के पास दिखाई देती हैं Dr. Alexa Bliss को लिली छोड़ने के लिए कहते हैं Alexa Bliss लिली छोड़ देती हैं और काफी जादर होती हैं इसके बाद हमें AJ Style vs Damien Priest के 20 championship contender match के लिए match दिखा अच्छा match दिखाई दौनों सूपर स्टार के 20 दौनों ने जबर्जास performance इस match में दी दौनों में से कोई भी एक दूसरे पर ज़्यादा time के लिए हावी होता वो नहीं दिखा दौनों ने अच्छे moves एक दूसरे पर लगाए मैच के end में AJ Style ने Damien Priest को phenomenal forearm लगा के पिन करके match जीत लिया वैसे championship contender match में जाला तर champion हारते हुई दिखाई दियते हैं क्योंकि match कराना होता है और यही वज़ाए कि next week AJ Style vs Damien Priest के भी इच United States Championship के लिए match दिखेगा अब Rob Rantz से women's elimination chamber match एनाउस कर दिया गया है जिसमें Bianca Blair, Liv Morgan, Duo Drop, Nikki A.S.H., Reha Ripley और एक woman का spot खाली छोड़ा गया है अब देखते हैं उस spot पे कौन सी woman आती है अब back stage Kevin Owens और Seth Rollins दिखाई दिये Seth Rollins कहते हैं कि मुझे बुरा लगा कि तुम chamber match के लिए qualify match हार गए Kevin Owens कहते हैं आज की रात मैं theory को हरा के उसकी जगह chamber में लूँगा Seth Rollins कहते हैं चलो मैं इसके बारे में कुछ करूँगा बट Kevin Owens कोन पे बरोसा नहीं होता है इसके बाद हमें Miz और Murray दिखे वो भी Miz TV पे Miz सबका welcome करते हैं और फिर आज के अपने guest Dominic Mysterio और Ray Mysterio को बलाते हैं रिंग में आने के बाद Miz कहते हैं तुम सोच रहे होगे कि मैंने तुम्हें यहां क्यों invite करा है Miz कहते हैं जब conflict होते हैं तो मैं पसंद करता हूँ face करना फिर last week की वीडियो दिखाई जाती है जहां Miz ने Dominic को हराया था Miz कहते हैं मैंने जो करा उसमें कुछ भी गलत नहीं था Ray Mysterio कहते हैं तुमने मेरे बेटे को हराया और तुमने जो करा उससे मुझे problem तो होगी Miz कहते हैं क्या तुम मुझे cheater बला रहे हो फिर वो crowd से बूसते हैं क्या मैं cheater हूँ crowd yes yes चिला रही होती है Miz हाथ उपर करके बोलते हैं तुम सब जानते हो इसका मतलब क्या है my hands go up your mouth go shut तुम cheating देखना चाते हो royal crumble में beat phoenix में मेरे punch मारे kicks मारी तुम celebrate करो और मुझे boom मिला और मुझे cheater बलाए गया Miz कहते हैं मैं cheater नहीं हूँ मारी जी कहते हैं कि तुम खुद को Raymis cheero कहना चाहिए Miz कहते हैं कि मेरी ijt कहा है फिर Dominic कहते हैं कि मेरे father को लेकर थोड़ी respect दिखाओ मिस कहते हैं Dulic Reymis cheero से काफी لمbay है फिर वो पूशते हैं क्या तुम है यगीन है कि तुम eidi के बीटे नहीं ही हूँ डॉमिनिक इसके बाद मिस को चेर पर धकेल देते हैं अब हमें डॉमिनिक वर्सिस दॉमिस के बीच एक मैस दिखा अब मैच जादा लंबा नहीं चला मैच के शुरू में ही रिंग के बाहर से मर्वी इसने डॉमिनिक के पैर को पकड़ के गिराया रैफरी नहीं देख लिया फिर उनको जाने को बोला वहीं मिज ने लास्ट वीक की तरह चालागी करनी चाही तो डॉमिनिक ने पीछे से आके उनको रोल करा पिन करके या मैच जित लिया इसके बाद हमें निकी एसेच वर्सिस ब्यांका बलियर के बीच मैस दिखा ठीक ठाक मैस दिखा हैं दौनों वोमिन्स के बीच एंड में ब्यांका बलियर ने निकी एसेच को इस मैच में हरा दिया नेक्स हमें कैविन ओंस वर्सिस ऑस्टिन थियोरी के बीच एक मैस दिखा बेल बचते ही दौनों ने एक दूसरे पर अटेक करना शुरू करा वो रिंग में आके कहती हैं कि मुझे लगा रॉयल ग्रंबल में घर में थी जहां मैंने बियांका बलियर, रॉंडा राउजी और रेहा रिपले से कंपीट करा बट उन में एक नाम नहीं था जो कि यह बैकी लिंच का इसलिए मैं रॉपर आई और उनको चैलिंच करा तब ही बैकी लिंच की एंट्री होती है और कहती है कि बड़े होने के नाते मैंने तुमारी पूजा करी फिर बैकी लिंच खुद को ग्रोव करने में लीता की हेल्प के लिए ठैंक्फुल कहती है लीटा के बिना बैके लिंच नहीं है और अब जब बैके लिंच यहां है तो कोई लीटा नहीं है बैके लिंच अपनी टोन बढ़ाती है और लीटा से पूछती है कि उसे कैसा लगेगा किसी के चाइल्डोड हीरो से सब को चील लेने पर वो कहती हैं मुझे लीटा को ठिकाने लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी लीटा कहती हैं कि मैं जानती हूँ कि बैके लिंच को पसंद करते हैं पर मेरे खिलाफ टाइटल मैच में लोग मेरी हैल्प करेंगे जब तक फैन्स यहाँ हैं तब तक मैं एक लीटा हूँ अब बैक स्टेज कैविन ओवन से एडम पियर्ज और सॉने डैविल के पास दिखाई देते हैं जहां वो उस्चन थियोरी को हराने के बाद खुद को उनकी जगा चेमबर मैच में एड करने की बात करते हैं एडम और सॉनिया इसकी पर्मीशन नहीं देते हैं सॉनिया तो ये भी कह देती हैं कि कैवन ओमस इस साल रैसल मेनिया में भी नहीं दिखाई देंगे बस चैंपियन के तौर पर मैंने रसल मिनिया के मेन इवेंट को हेड्लाइन नहीं करा है बट मैं ऐसे चैंबर में बदल दूँआ फिर वो चैंबर के अपने सब भी अपोनेंट्स को वार्निंग देते हो नजर आए अब हमें रिडल वर्सेस सैथ रॉलिंस के बीच एक मैस दिखा शुरुआ दौनों के बीच काफी अच्छी रही दौनों ने एक दूसरे को पनिश करमा शुरू करा एक टाइम सैथ रॉलिंस अच्छे से रिडल पर हावी दिखाई दिये तबी केविन ओंस ने एंट्री करके रिडल पर अटेक कर दिया मैस डिस्क्वालिफिकेशन की वहे से रोका और जीत रिडल की हुई उसके ठीक बाद रेंडी ओटन भी आए और उन्होंने आके केविन ओंस को आरके लगा दी फिर हमें आरके ब्रो वर्से से रोलिंस के बीच एक टेक्टीब मैस दिखा रेंडी ओटन और से रोलिंस मैश शुरू करते हैं केविन ओवंस ने तो अपनी सारी फ्रस्टेशन रिडल पर निकालना शुरू करा से रोलिंस और के रिडल को बहुत मार लगाई रेंडी ओटनाय तो उन्होंने से रोलिंस और केविन ओवंस में मार दी मैश पर अच्छा कंट्रोल करना चाहा अच्छा मैश जिखान दोनों टीम्स के बीच मैश के एंड में से रोलिंस ने रिडल को कर्ब स्टॉम देखे मैश जीत लिया यहीं आज रोका एपिसोड एंड हुआ अब रोका शो काफी ज़दा लेंदी हो जाता है या शायद मैं ही कुछ ज़दा डिटेल में सेग्मेंट्स को कवर करने ही कोईश करता हूँ शायद इसलिए वीडियो लेट हो जाती है आप बताईएगा कि सेग्मेंट्स इतने ही डेटेल में कवर करा करूँ या शॉट में कवर करके वीडियो ज़दी अप्लोड करा करूँ ब्रॉकलेस नरा आद नहीं दिखे वो अब नेक्स रोके एपिसोड में दिखेंगे जो कि एलिमिनेशन चैम्बर से पहले करें और इस तरह की इंट्रसिंग अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आकन को प्रेस करें बलता हूं नेक्स वीडियो में थेंक यू